Welcome my YouTube channel byasnarayan mishra। आज हम डिस्कस कर रहे हैं BA BSc BCom 3rd year का एक पेपर होता है digital awareness and security cyber. इसमें 5 यूनिट है। इसमें मेन एग्जाम में 50 ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आएंगे, इसलिए हम उसी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन को तैयार करवाएंगे। इसमें से फर्स्ट क्वेश्चन है, एक्सेल सीट से रिपीट वैल्यू कैसे निकालते हैं। एक्सेल सीट में जो है सेल के फॉर्म में, कॉलम और पंक्ति के फॉर्म में एक सीट अवेलेबल होती है। उसमें अगर कोई वैल्यू रिपीट हो गई, दो बार लिखा जाता है, तो उसको कैसे हटाया जाता है। तो इसका है रिमूव डुप्लीकेट का प्रयोग करके। एक ऑप्शन होता है रिमूव डुप्लीकेट, इसका प्रयोग करके हम रिपीट वैल्यू को निकाल सकते हैं। नेक्स्ट है ए एल एक्स का पूरा नाम क्या है। तो इसका पूरा नाम है advance interactive executive. A L X का ये पूरा नाम है। पावर पॉइंट में स्लाइड नंबर कैसे जोड़ते हैं? तो सबसे पहले इंसर्ट होता है, उसके बाद टेक्स्ट होता है, उसके बाद स्लाइड नंबर आता है। ये पावर पॉइंट में स्लाइड नंबर जोड़ने का रूल्स है। एम एस वर्ड का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? तो इसका फाइल एक्सटेंशन होता है डॉट डी ओ सी। इन सभी क्वेश्चनों के आंसर का आप मैं, सभी क्वेश्चन का जो है ये आंसर आप दीजिए और फिर यहाँ से चेक करिए और देखिए कि आपके कितने आंसर सही होते हैं। नेक्स्ट क्या क्वेश्चन है, नोटपैड का एक्सटेंशन क्या होता है। एक्सटेंशन का मतलब होता है कि जब कोई एक प्रोग्राम होता है, एक सिस्टम होता है, उसको हम एक शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं जो कि एक्सटेंशन कहलाता है। जैसे मध्य प्रदेश को हम एमपी के फॉर्म में लिखते हैं तो ये एक्सटेंशन कहलाता है। तो नोटपैड का एक्सटेंशन क्या होगा? तो इसका है आपका डॉट टी एक्स टी, क्योंकि नोटपैड एक टेक्स्ट मटेरियल है तो इसका जो एक्सटेंशन होगा वो कितना हो जाएगा, star T X T. Next question है, कोबोल का पूरा नाम क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका पूरा नाम है common business oriented language. Next question है, वेबसाइट बनाने के लिए किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ड्रीम वीवर। ड्रीम वीवर जो है ये एक सा-, वेबसाइट बनाने के लिए एक इस, इस सॉफ्टवेयर का उपयोग करते हैं हम। नेक्स्ट है, उच्च स्तरीय कार्यक्रम को लाइन के द्वारा मशीन स्तर प्रोग्राम लाइन में परिवर्तित करता है, तो उसे क्या बोलते हैं, इंटरप्रेटर। क्या बोलते हैं उसको, इंटरप्रेटर। ये हाई लेवल लैंग्वेज को जो है ये मशीन लेवल में उसको कन्वर्ट कर देता है इंटरप्रेटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक फाइल को प्रिंट करने के लिए किस की का प्रयोग करते हैं? तो वह है कंट्रोल प्लस पी।
अगर एक फ़ाइल को हमें प्रिंट करना है तो उसका शॉर्ट फॉर्म कितना है, कंट्रोल प्लस पी कर देंगे तो वो उस फाइल का प्रिंट हो जाएगा। नेक्स्ट है, इंटरनेट के द्वारा बैंकिंग संचालन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं ई ई बैंकिंग। इंटरनेट के द्वारा जो बैंकिंग संचालन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ई बैंकिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में एक पंक्ति और स्तंभ के प्रतिक्षिप्त को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं सेल। एस एक पंक्ति और स्तंभ, जैसे मान लीजिए ये हो गया आपका, ये हो गया कॉलम है ना, और ये हो गया वो, ये हो गया रो और ये हो गया कॉलम। तो हाँ, यहाँ से देख सकते हैं कि जो ये वाला पार्ट है ये आपका कहलाएगा क्या, ये वाला पार्ट, ये जो पार्ट है ये क्या कहलाएगा आपका, आएगा, उसे हम सेल कहते हैं। तो इस तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने डिस्कस किया। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने फ्रेंड सर्कल में उसको शेयर कर लें। कोई डाउट हो तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के द्वारा। Thank you very much.